हेलो दोस्तों, welcome to electronic study YouTube channel. Daily current affairs की सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आज है 17 नवंबर, तो डेट से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण Current Affairs होंगे वो हम इस वीडियो में देखेंगे। इसके अलावा सेशन के लास्ट में जो हमने कल की वीडियो में Current Affairs पढ़ा था उसका रिवीजन भी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना सेशन और देखते हैं पहला करंट अफेयर। पहला दिया हुआ है अरुणाचल प्रदेश के बारे में। तो अभी अरुणाचल प्रदेश में कैसरे हिंद को राज्य तितली के रूप में मान्यता दे दी गई है, यानी कि यह जो कैसरे हिंद है यह तितली की एक प्रजाति है। और यदि इस तितली के वैज्ञानिक नाम की बात की जाए तो इसे टीनोपॉल्पस इम्पीरियलिस के नाम से हम जानते हैं। तो इसका वैज्ञानिक नाम भी आप ध्यान रखेंगे। देखिए अरुणाचल प्रदेश की बात हुई है तो यदि इसकी Current Affairs से रिलेट किया जाए तो मैंने आपको बताया था अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा अरुणाचल प्रदेश में ही लोहित जगह पर परशुराम कुंड की स्थापना की गई थी। और यदि मुख्यमंत्री की बात की जाए तो वर्तमान में जो अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं इनका नाम है पेमा खांडू और राज्यपाल हैं बी डी मिश्रा। अगला देखते हैं, दिया हुआ है मन्नू भंडारी जी के बारे में। बहुत ही प्रसिद्ध नाम है, आप सभी ने इनका नाम सुना होगा। ये एक प्रसिद्ध लेखिका थी और इनका अभी नब्बे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। तो ध्यान रखेंगे मन्नू भंडारी ये एक लेखिका थी। अब देखिए ऑब्यूचरी की बात हुई है तो कुछ अन्य नाम हम रिवाइज कर लेते हैं। मैंने आपको बताया था थानू पद्मनाभन के बारे में, जो कि एक सैद्धांतिक भौतिकी वैज्ञानी और ब्रह्मांड वैज्ञानी थे। और ये जो थानू पद्मनाभन थे ये पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित थे। इनका अभी कुछ दिन पहले निधन हो गया था। और मनोरमा महापात्रा ये उड़िया साहित्यकार, सामाजिक कार्यकर्ता और पत्रकार थी, इनका भी निधन हुआ था। मैंने आपको बताया था पद्मा सचदेव जी के बारे में, ये डोंगरी भाषा की लेखिका और कवयित्री थी। बाबा साहब पुरंदरे ये एक प्रसिद्ध इतिहासकार थे। और अभी हमने पढ़ा था जॉर्ज सैम्पियो के बारे में, जो कि पुर्तगाल के पूर्व राष्ट्रपति थे, इनका भी अभी इक्यासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया था। और यदि अन्य नाम की बात की जाए तो मैंने आपको बताया था एक नाम और आनंद शंकर पांड्या, यह भी एक प्रसिद्ध लेखक और विश्व हिंदू परिषद के पूर्व उपाध्यक्ष थे, इनका भी अभी निन्यानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण नाम थे जिनका भी पिछले हफ्ते निधन हुआ था। अगला देखते हैं, दिया हुआ है राहुल द्रविड़ के बारे में। जैसा कि आप सभी को ज्ञात होगा ये भारतीय क्रिकेटर हैं। तो अभी राहुल द्रविड़ को बच्चों के फुटवियर ब्रांड प्लेटो के ब्रांड एम्बेसडर और मेंटर के रूप में नियुक्त किया गया है। अब देखिए ब्रांड एम्बेसडर की बात हुई है तो प्लेटो में आप नाम ध्यान रखेंगे राहुल द्रविड़ का। और ये जो प्लेटो है ये बच्चों का फुटवियर ब्रांड है। और इसके अलावा मैंने आपको मोहम्मद सिराज के बारे में भी बताया था, ये भी एक भारतीय क्रिकेटर हैं जिन्हें अभी माई इलेवन सर्कल का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया था।
जुबीन गर्ग, जो कि असम के लोकप्रिय गायक हैं, इन्हें बंधन बैंक ने अपना ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया था। और यदि बात की जाए एमवे इंडिया की, तो एमवे इंडिया के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वर्तमान में अमिताभ बच्चन जी हैं। मोटो जीपी के ब्रांड एम्बेसडर हैं जॉन अब्राहम। वन प्लस के ब्रांड एम्बेसडर हैं जसप्रीत बुमराह। और यदि प्यूमा की बात की जाए तो इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं युवराज सिंह। वीवो के हैं विराट कोहली। और दिल्ली सरकार के द्वारा एक कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी, देश के मेंटोर कार्यक्रम, तो इसके ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया था सोनू सूद जी को। और आरोग्य सेतु ऐप के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वर्तमान में ये हैं अजय देवगन। और वंडर्स ऐप के कृति सेनन हैं। कॉइन डी सी एक्स के वर्तमान ब्रांड एम्बेसडर हैं अमिताभ बच्चन जी। तो यह कुछ महत्वपूर्ण ब्रांड एम्बेसडर थे जिनका नाम मैंने आपको बताया। अगला देखते हैं, दिया हुआ है 2021 जेसीबी पुरस्कार के बारे में। तो ये इस वर्ष दिया गया है लेखक एम मुकुंदन को। और मिला क्यों है, तो इनकी पुस्तक है एक दिल्ली ए सॉलिलोकी, इसके लिए इन्हें 2021 के जेसीबी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब देखिए पुरस्कार की बात हुई है तो कुछ अन्य पुरस्कार को एक बार रिवाइज कर लेते हैं। एक पुरस्कार था जिसका नाम था विमेंस प्राइज फॉर फिक्शन, तो ये इस वर्ष मिला है सुजाना क्लार्क को इनके काल्पनिक उपन्यास पिरानेसी के लिए। इसके अलावा देखिए मैंने आपको बताया था 2021 ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड के बारे में, तो ये मिला है फुमजिले ग्लाम्बो एंग कुका को, जो कि संयुक्त राष्ट्र की पूर्व अवर महासचिव और संयुक्त राष्ट्र महिला की कार्यकारी निदेशक हैं। तो नाम ध्यान रखेंगे आप, फुमजिले म्लाम्बो एंग कुका का इन्हें 2021 के ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड से सम्मानित किया गया था। और इसके अलावा मैंने आपको बताया था भानुमति घीवला जी के बारे में, जो कि गुजरात के सायाजी राव जनरल हॉस्पिटल की एक नर्स हैं। इन्हें इस वर्ष फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया था। स्वामी ब्रह्मानंद पुरस्कार 2021 ये मिला है आनंद कुमार को। ये स्वामी ब्रह्मानंद पुरस्कार ये शिक्षा के क्षेत्र में दिया जाता है। और आनंद कुमार, इनके बारे में मैंने आपको पहले ही बताया है, ये सुपर थर्टी के संस्थापक हैं। सुपर थर्टी है क्या? तो ये रामानुजन स्कूल ऑफ मैथमेटिक्स का एक कोचिंग प्रोग्राम है जो कि पटना में स्थित है। ये गरीब बच्चों को आईआईटी पास करने के लिए फ्री में कोचिंग देता है। तो ध्यान रखेंगे स्वामी ब्रह्मानंद पुरस्कार ये मिला है आनंद कुमार को। इसके अलावा बेहलर कछुआ अवार्ड से सम्मानित किया गया है इस वर्ष शैलेंद्र सिंह को। तो ये कुछ महत्वपूर्ण पुरस्कार थे। अगला देखते हैं, दिया हुआ है वीवीएस लक्ष्मण जी के बारे में। तो ये जो वीवीएस लक्ष्मण जी हैं ये पूर्व बल्लेबाज हैं और इन्हें अभी राष्ट्रीय क्रिकेट एकेडमी यानी कि नेशनल क्रिकेट एकेडमी के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है।
अगला देखते हैं, दिया हुआ है ऑडिट दिवस। इसे हमने पहली बार इस वर्ष मनाया है 16 नवंबर को। देखिए विवरण देख लेते हैं इसका। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि comptroller and auditor general of India, जिसे हम कैग के नाम से जानते हैं, की संस्था की ऐतिहासिक और पिछले वर्षों में शासन पारदर्शिता में इसके योगदान को चिन्हित करने के लिए हमने 16 नवंबर को ऑडिट दिवस के रूप में मनाया है। तो ये डेट महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे आप। और देखिए कैग की बात हुई है तो वर्तमान में जो हमारे कैग हैं इनका नाम है जीसी मुर्मू और ये हमारे चौदहवें नंबर के कैग हैं। और यदि कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल के उल्लेख की बात की जाए कि हमारा संविधान इसे किस आर्टिकल में जगह देता है, तो आपने सुना होगा अनुच्छेद 148 में कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल का उल्लेख दिया हुआ है। और देखिए जीसी मुर्मू के बारे में एक चीज़ आप और ध्यान रखेंगे, जैसा कि आप सभी को ज्ञात होगा कि जम्मू कश्मीर वर्तमान में एक केंद्र शासित प्रदेश है, तो जीसी मुर्मू को वहाँ के पहले उपराज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया था। और यदि वर्तमान की बात की जाए तो वर्तमान में जो जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल हैं वो हैं मनोज सिन्हा। और देखिए नीचे लिखा हुआ है राष्ट्रीय प्रेस दिवस के बारे में, तो इसे भी हम 16 नवंबर को ही ऑब्जर्व करते हैं। अगला देखते हैं, दिया हुआ है लुइस हैमिल्टन के बारे में। जैसा कि आपको ज्ञात होगा ये फार्मूला वन ड्राइवर हैं जो कि संबंध रखते हैं मर्सिडीज़ ग्रेट ब्रिटेन से। तो इन्होंने वर्ष 2021 फार्मूला वन ब्राज़ीलियाई ग्रैंड प्रिक्स जीत ली है। और इसी रेस में मैक्स वेरस्टैपेन जो कि रेड बुल नीदरलैंड से संबंध रखते हैं ये दूसरे स्थान पर रहे हैं। वाल्टोरी बोटास जो कि संबंध रखते हैं मर्सिडीज़ फिनलैंड से, ये तीसरे स्थान पर रहे हैं। और जो पहले नंबर पे रहे हैं वो रहे हैं लुइस हैमिल्टन। तो आज के इस करंट अफेयर्स की श्रृंखला में इतना ही। अब जो हमने कल पढ़ा था एक बार उसका रिवीजन कर लेते हैं। पहला दिया हुआ है T twenty world cup twenty twenty one के बारे में, तो इस वर्ष इसे पहली बार जीत लिया है ऑस्ट्रेलिया के द्वारा और ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को आठ विकेट से हराकर ये वर्ल्ड कप अपने नाम किया है। फिर हमने पढ़ा था वांगला उत्सव के बारे में, जो कि मेघालय राज्य के द्वारा गारोस जनजाति के द्वारा मनाया जाता है एक फसल को काटने के बाद। मेनली आप जानिए ये एक फसल त्यौहार है जो कि एक फसल के पकने के बाद मनाया जाता है और ये संबंध रखता है मेघालय राज्य से। मेघालय में एक जनजाति पाई जाती है जिसे हम गारोस नाम से जानते हैं, उसके द्वारा ये वांगला उत्सव मनाया जाता है। और हमने पढ़ा था वांचुआ उत्सव के बारे में जो कि असम में मनाया जाता है और ये जो वांचुआ महोत्सव है ये तीवा जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। बोनालू महोत्सव ये तेलंगाना में मनाया जाता है। और यदि रज पर्व और नुआखाई उत्सव की बात की जाए तो ये हम उड़ीसा में देखते हैं। नागालैंड में हॉर्नबिल महोत्सव मनाया जाता है। मिजोरम में चापचार कूट जिसे हम चेरऊ के नाम से भी जानते हैं। और यदि उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो काला नमक चावल महोत्सव ये हमारे उत्तर प्रदेश का है। और यदि काला नमक जीआई टैग की बात की जाए तो काला नमक जीआई टैग ये मणिपुर राज्य का है।
अगला देखते हैं, दिया हुआ है हबीबगंज रेलवे स्टेशन के बारे में, जो कि भोपाल मध्य प्रदेश में स्थित है। तो इसका भी हाल ही में नाम बदल दिया गया है और रखा है अठारहवीं शताब्दी की गोंड रानी रानी कमलापति के नाम पर। फिर हमने पढ़ा था एक पुस्तक के बारे में जिसका नाम है फोर्स इन स्टेट क्राफ्ट। तो भारत के जो वर्तमान रक्षा सचिव हैं डॉक्टर अजय कुमार, इन्होंने नई दिल्ली में इसका विमोचन किया है। फिर दिया हुआ है विश्व मधुमेह दिवस के बारे में, जिसे हम ऑब्जर्व करते हैं चौदह नवंबर को, और इस वर्ष इसका विषय यानी कि थीम रही है मधुमेह देखभाल तक पहुंच, अगर अभी नहीं तो कब। और देखिए नीचे लिखा हुआ है विश्व मधुमेह दिवस को आधिकारिक तौर पर वर्ष 2006 में संयुक्त राष्ट्र के द्वारा मान्यता प्रदान की गई थी। फिर हमने पढ़ा था बाबा साहेब पुरंदरे के बारे में, जो कि एक प्रसिद्ध इतिहासकार थे और इनका अभी निन्यानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। अगला देखते हैं, दिया हुआ है कोप 28 सम्मेलन के बारे में, यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़। तो ये वर्ष 2023 में आयोजित होगा और इसकी मेज़बानी की जाएगी संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा। और देखिए अभी चर्चा में रहा है कोप 26 जो कि वर्ष 2021 में ही संपन्न हुआ है ग्लासगो स्कॉटलैंड में, और कोप 27 जो कि आयोजित होगा मिस्र में वर्ष 2022 में। और यदि आपसे पूछ ले कि पहला कोप कब हुआ था, तो यह हुआ था 1995 बर्लिन जर्मनी में। और देखिए यदि अन्य सम्मेलन की बात की जाए तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन ये वर्ष 2021 में अक्टूबर माह में रोम में हुआ था। वर्ष 2022 में ये इंडोनेशिया में होगा और वर्ष 2023 में इसकी मेज़बानी हमारे भारत देश के द्वारा की जाएगी। और जी ट्वेंटी के शेरपा के रूप में वर्ष 2023 के लिए हमारी तरफ से चुना गया है पीयूष गोयल जी को। फिर दिया हुआ है एस सी ई ओ यानी कि शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, जिसके अभी आठवें सदस्य देश के रूप में सम्मिलित हुआ है ईरान। तो इसकी जो वर्ष 2020 में बैठक हुई थी ये हुई थी रसिया में। वर्ष 2021 में जो हुई थी ये हुई थी दुशांबे तजाकिस्तान में। इसके अलावा आप ध्यान रखेंगे जी सेवन समिट के बारे में, तो वर्ष 2020 में जो जी सेवन समिट हुआ था ये यूएस में होना तय किया गया था, परंतु स्थगित हो गया था। फिर 2021 में हुआ है यूके कॉर्नवाल में। तो यह कुछ महत्वपूर्ण सम्मेलन थे जिनके बारे में मैंने आपको बताया। तो आज के सेशन में अब इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद सभी को। आप सभी का दिन शुभ हो।